आज हम देखेंगे संलग्न आकृतियों के परिमाप से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण। निम्न दर्शाई आकृति में वर्ग ABCD की भुजा AD के मध्य बिंदु पर एक वर्ग जुड़ा हुआ है। आकृति का परिमाप ज्ञात कीजिए। दर्शाई आकृति से ज्ञात होता है कि वर्ग ABCD के भुजा की लंबाई 8 सेंटीमीटर है। प्रश्न के अनुसार G भुजा AD का मध्य बिंदु है, इसलिए रेखाखंड यानी लाइन सेगमेंट AG और रेखाखंड GD की लंबाई बराबर होगी। आकृति को देखकर हम कह सकते हैं कि AD बराबर AG धन GD है, यानी कि AG धन GD बराबर 8 सेंटीमीटर है। चूँकि AG बराबर GD है, इसलिए GD धन GD बराबर 8 सेंटीमीटर, दो GD बराबर 8 सेंटीमीटर, GD बराबर 8 सेंटीमीटर विभाजित 2 बराबर 4 सेंटीमीटर है, अर्थात वर्ग DEFG की भुजा GD की लंबाई 4 सेंटीमीटर है और दर्शाई गई आकृति की भुजा AG की लंबाई भी 4 सेंटीमीटर है। परिमाप बराबर सभी भुजाओं की लंबाई का योग। इसलिए परिमाप ज्ञात करने के लिए हम आकृति की सभी भुजाओं की लंबाइयों का योग करेंगे। परिमाप बराबर AB धन BC धन CD धन DE धन EF धन FG धन GA। परिमाप बराबर 8 सेंटीमीटर धन 8 सेंटीमीटर धन 8 सेंटीमीटर धन 4 सेंटीमीटर धन 4 सेंटीमीटर धन 4 सेंटीमीटर धन 4 सेंटीमीटर। इस प्रकार दर्शाई गई आकृति का परिमाप 40 सेंटीमीटर है। अगला उदाहरण, आयत यानी रेक्टेंगल PQRS का परिमाप यानी पेरीमीटर 120 मीटर है। राहुल ने आयत PQRS को तीन बराबर माप के आयतों में विभाजित किया। प्रत्येक आयत का परिमाप ज्ञात कीजिए। आयत PQRS तीन बराबर माप के आयतों में विभाजित किया गया है, अर्थात प्रत्येक आयत की लंबाई और चौड़ाई बराबर है। चलिए प्रत्येक आयत की लंबाई को L और चौड़ाई को B मान ले। यह आयत PQRS का परिमाप बराबर आयत के चारों भुजाओं की लंबाई का योग बराबर L धन B धन L धन B धन B धन L धन B बराबर तीन L धन चार B है। हमें आयत PQRS का परिमाप 120 मीटर दिया गया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि 3L धन 4B बराबर 120 मीटर है। यहाँ भुजा PQ बराबर 2B है और भुजा RS बराबर L है। चूँकि आयत की सम्मुख भुजाएँ यानी अपोजिट साइड्स बराबर होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि PQ बराबर RS यानी L बराबर 2B है, अर्थात 3L धन 4B बराबर 120 मीटर को लिख सकते हैं तीन गुना दो बी धन चार बी बराबर 120 मीटर। इसे सरल करने पर b का मान 12 मीटर प्राप्त होगा। चूँकि L बराबर दो बी है, इसलिए हमें L का मान प्राप्त होगा 24 मीटर। हमें ज्ञात है कि आयत का परिमाप बराबर दो गुना लंबाई धन चौड़ाई है। अतः विभाजित किए गए प्रत्येक आयत का परिमाप है दो गुना चौबीस धन बारह मीटर बराबर दो गुना छत्तीस मीटर बराबर बहत्तर मीटर। अगला उदाहरण, वर्ग यानी स्क्वायर ABCD का परिमाप चौरासी सेंटीमीटर है। मिलीमीटर में वर्ग के प्रत्येक भुजा की लंबाई क्या होगी? हमें ज्ञात है कि वर्ग ABCD का परिमाप बराबर चार गुना एक भुजा की लंबाई है, इसलिए एक भुजा की लंबाई होगी वर्ग ABCD का परिमाप विभाजित चार बराबर 21 सेंटीमीटर। हमें ज्ञात है कि एक सेंटीमीटर बराबर 10 मिलीमीटर है। इस तरह से वर्ग ABCD के एक भुजा की लंबाई होगी 21 गुणा 10 मिलीमीटर बराबर 210 मिलीमीटर। चूँकि वर्ग की सभी भुजाओं की लंबाई समान होती है, इसलिए वर्ग ABCD की प्रत्येक भुजा की लंबाई 210 मिलीमीटर है। आज हमने देखे संलग्न आकृतियों के परिमाप से जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाएँ।